Hello everybody, welcome back to my channel. मैं एकता, आपका मेरे चैनल Ekata Creations में बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि आप अपनी पुरानी शॉल को रीयूज़ कैसे कर सकते हैं। अपने शॉल को रीयूज़ करने के वैसे तो बहुत सारे तरीके आप जानते ही होंगे, बस उसको मैं रिवाइज़ ही करने वाली हूँ आज। जैसे कि आप अपने शॉल से सबसे पहले कुर्तियाँ बना सकते हैं जिसमें बहुत अच्छे प्रिंट्स हों, अगर एम्ब्रॉयडरी वर्क हो उस टाइप का। अगर आपके पास कोई शॉल है, जैसे कश्मीरी शॉल है या फिर प्रिंटेड कोई शॉल है और जिसमें कुछ पैटर्न वर्क है, तो उससे आप बहुत सुंदर कुर्तियाँ बना सकते हैं। यहाँ मेरे पास एक स्टॉल था ये इस तरह का, और इसमें बहुत ही सुंदर इस तरह का बॉर्डर बना हुआ था। और ये नीचे ये देखिए, ये दोनों साइड पे शॉल के इस तरह का वर्क था और यहाँ पर ये बॉर्डर था, तो इससे मैंने ये कुर्ती बना ली है। और जो सेकंड आइडिया है वो मुझे बहुत अच्छा लगता है, इसको मैं बहुत यूज़ करती हूँ। तो मैंने अपनी जो पुरानी शॉल है उससे जैकेट्स बना लिए हैं। इसका ट्यूटोरियल मैंने आपके साथ शेयर भी किया है कि मैंने ये जैकेट कैसे बनाया है। तो मेरे पास एक पुरानी शॉल थी, तो उससे मैंने इस टाइप का ये जैकेट बना लिया है। इस पर इस टाइप का ये वर्क था, ये वर्क बहुत ही अच्छा लग रहा था, ये देखिए। तो ये जैकेट वेयर करने पे बहुत अच्छा लगता है। इसको आप फुल स्लीव्स बना सकते हैं। मैंने यहाँ पे थ्री फोर स्लीव्स बनाया है, और इसको आप फुल स्लीव्स बना सकते हैं। और यहाँ पे मैंने ये राउंड नेक बनाया है, आप कॉलर नेक भी बना सकते हैं, वो भी बहुत सुंदर लगेगा इस पर। इस जैकेट को बनाने के बाद इस शॉल में और थोड़ा सा फैब्रिक बच गया था, तो उससे मैंने ये लॉन्ग जैकेट बनाया है। ये श्रग स्टाइल का है, ये देखिए, जैसे श्रग होता है उतने लेंथ का है ये। जैसे कि मैंने शॉर्ट जैकेट बनाया था, सेम प्रोसेस से मैंने ये लॉन्ग जैकेट बनाया है, बट फैब्रिक कम होने के कारण इस पर मैंने स्लीव्स नहीं लगाई हैं। तो शॉर्ट जैकेट में मैंने यहाँ ऊपर में वर्क लिया था, तो इसलिए मैंने लॉन्ग जैकेट में इस वर्क को यहाँ नीचे की तरफ ले लिया है। और ये देखिए नीचे इसी तरह के ये लटकन से उसको मैंने कट नहीं किया है, इसको एज it is ही रहने दिया है। और सेम जैसे मैंने शॉर्ट जैकेट बनाया था, सेम वैसे ही मैंने इस लॉन्ग जैकेट को बनाया है। इस पे भी मैंने ये ग्राउंड नेक ही रखा है और यहाँ पर मैंने हुक्स हुक लगा दिया है। और आप चाहे तो इस पर कॉलर नेक भी बना सकते हैं। और अगर आपके पास आप शॉर्ट जैकेट नहीं बना रहे हैं, सिर्फ लॉन्ग जैकेट बना रहे हैं, तो आपके पास फैब्रिक होगा, तो उस फैब्रिक से आप इसकी स्लीव्स भी बना सकते हैं, फुल स्लीव्स, वो भी बहुत अच्छा लगेगा। तो इस तरह से आप ये लॉन्ग जैकेट बना सकते हैं और इसको आप गाउन्स पे, साड़ीज़ पे भी ये बहुत ही अच्छा लगता है ये लॉन्ग जैकेट। आप इसको पार्टीज़ में भी वेयर करके जा सकते हैं, ये बहुत ही ट्रेंडी लगता है साड़ी पे वेयर करने पे। तो इस तरह से आप इस लॉन्ग जैकेट को बना सकते हैं।
अगर आपके पास कोई स्टॉल हो जिस पे कि बहुत ही अच्छा वर्क हो और जिस पे बहुत अच्छा प्रिंट हो और सेल्फ वर्क हो और उसको आप कट नहीं करना चाहते हैं और उससे आप कुछ वेयर करने के लिए बनाना चाहते हैं, कुछ नए स्टाइल में उसको कन्वर्ट करना चाहते हैं, तो आप उससे पोंचो बना सकते हैं।
तो मेरे पास भी एक स्टॉल है जिसको मैंने विदाउट कट किए पोंचो बनाया है। तो ये देखिए, ये इस तरह का मेरे पास स्टॉल है।
इसमें नीचे ये देखिए लटकन से, तो इसको मैंने कुछ नहीं किया है, यहाँ से इसको मैंने डबल फोल्ड किया है और यहाँ से इतने दूर तक मैंने मेज़र किया है, ये ट्वेल्व इंचेस है, यानी डबल करके ये ट्वेंटी फोर इंचेस हो जाएगा। तो इतना मैंने छोड़ दिया है इसको नेक के लिए और इसके बाद मैंने इसको स्टिच कर दिया है और ये रफली स्टिच किया है मैंने, जब मर्ज़ी मैं इसको खोल सकती हूँ। तो इस तरह से स्टिच करने के बाद आप इसको दो तीन स्टाइल से वेयर कर सकते हैं। आ, मैं आपको इसको वेयर करके दिखाती हूँ कि आप इसको किस तरह से वेयर कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपके पास इस तरह का कोई शॉल हो जिसकी कि लेंथ काफ़ी हो और इसको आप वेयर नहीं करते हैं और इसमें गर्माहट भी हो बहुत अच्छा और आप इसको किसी को देना भी नहीं चाहते, तो इस तरह के शॉल को आप, ये देखिए इसकी लेंथ काफ़ी अच्छी है, तो इस तरह के शॉल को आप अपने दीवान पर as a bedsheet use कर सकते हैं। विंटर्स में गर्माहट भी देगा और अच्छा भी लगेगा। ये देखिए, और इसको आप सोफ़े का कवर भी बना सकते हैं। इसको कट मत कीजिए, आप फोल्ड कीजिए और बिछा दीजिए। तो इस तरह से आप सोफ़ा कवर की तरह भी इसको यूज़ कर सकते हैं। आप इससे प्लाज़ो बना सकते हैं और विंटर पे ये प्लाज़ो बहुत ही यूज़फुल चीज़ें रहती हैं जिसको आप वेयर कर सकते हैं। या फिर इस तरह के प्लेन शॉल से आप प्लीटेड स्कर्ट्स भी बना सकते हैं।
तो वो भी बहुत अच्छा लगता है। आजकल वो भी बहुत ही इन ट्रेंड है। तो अगर आपके पास कोई इस तरह की शॉल हो जिसके कलर्स अच्छे हों, ब्राइट हो, तो उससे आप प्लीटेड स्कर्ट्स बना सकते हैं या फिर प्लाजो बना सकते हैं वेयर करने के लिए। नेक्स्ट तरीका है कि अगर आपकी शॉल और भी बहुत ज़्यादा ही यानी ओल्ड हो गई है बट उसमें गर्माहट है और आप उसको रखना चाहते हैं तो आप उसको फोल्ड कर लीजिए दो तीन राउंड। जैसे कि अगर मेरे ये है मेरे पास ये शॉल है, उसको मैंने ऐसे इस तरह से फोल्ड कर लिया है। उसके बाद मैं इस पर स्टिच लगा दूंगी यहाँ पे, और स्टिच लगाने के बाद आप इसको नीचे मैट की तरह यूज़ कर सकते हैं। इसको बिछाकर इसके ऊपर बैठ सकते हैं पूजा करते समय, या फिर आप अपने जो डाइनिंग टेबल है उसकी चेयर उस पर भी इसको बिछा सकते हैं। तो ठंडी के दिन में ये काफ़ी गर्माहट देगा और आपका पुराना शॉल यूज़ हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपनी पुरानी से पुरानी शॉल को भी यूज़ कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, अगर आपके पास कोई स्टॉल हो जिसमें कि बहुत ही अच्छा वर्क हो या एम्ब्रॉयडर्ड वर्क हो और आप उसको एज अ स्टॉल यूज़ नहीं कर रहे हो और आप उसको कन्वर्ट करना चाहते हो तो आप उससे काफ्तान कुर्ती भी बना सकते हैं और बहुत ही ईज़िली ये घर में बनकर रेडी हो जाता है। तो मेरे पास भी ये इस तरह का स्टॉल है, ये देखिए, अगर आपके पास इस टाइप का स्टॉल हो
तो उस स्टॉल को आप इस तरह से डबल फोल्ड कर लीजिए और बीच में इस तरह से एक सिंगल कट लगा लीजिए, जिससे कि वो नेक बन जाएगा। और इसको आप फोल्ड करके हैम कर लीजिए और यहाँ साइड्स पे स्टिच लगा दीजिए बस, और आपकी काफ्तान कुर्ती बनकर रेडी हो जाएगी।
तो फ्रेंड्स, अगर आपके पास ऐसी कोई शॉल हो जिसमें इस तरह का बॉर्डर हो या एम्ब्रॉयडरी वर्क हो तो उससे आप इस तरह का कुशन कवर भी बना सकते हैं। और आप सोफ़े का जो कवर होता है वो भी इससे बना सकते हैं। तो इस तरह से आप अपनी पुरानी शॉल को यूज़ कर सकते हैं। तो देखा दोस्तों, हम अपनी पुरानी shawls को कितने तरह से यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि हम अपनी पुरानी शॉल से मैट बना सकते हैं, सोफ़े के कवर बना सकते हैं, कुशन कवर बना सकते हैं और वेयर करने के लिए हम बहुत सुंदर जैकेट्स बना सकते हैं, लॉन्ग श्रग्स बना सकते हैं, कुर्ती बना सकते हैं और उससे काफ्तान कुर्ती भी बहुत ईज़िली बना सकते हैं, पोंचो बना सकते हैं और आप प्लाज़ो बना सकते हैं, स्कर्ट्स बना सकते हैं, प्लेटेड स्कर्ट्स बना सकते हैं। तो इस तरह से आप वेयर करने के लिए काफ़ी चीज़ें अपनी पुरानी शॉल से बना सकते हैं जो कि दिखने में और प्रिंट वाइज बहुत अच्छे हो। उन शॉल से आप ये सारी चीज़ें बना सकते हैं। और उसके बाद जिस shawls को आप ज़्यादा वेयर नहीं करते हैं उनसे भी आप बहुत सारी यूज़फुल चीज़ें बना सकते हैं। जैसे कि आप फोल्ड करके पुरानी शॉल को मैट्स बना सकते हैं और नहीं तो आप अपने सोफ़े पे उसको बिछाकर रनर की तरह यूज़ कर सकते हैं और आप अपनी दीवान पर भी उसको बिछाकर यूज़ कर सकते हैं एज अ बेडशीट। ठंडियों में ये बहुत ही यूज़फुल रहता है। और अगर थोड़े बहुत प्रिंट्स अच्छे हों आपके शॉल में से, जिसमें काफ़ी एम्ब्रॉयडरी हो और आप उन shawls को वेयर नहीं कर रहे हैं, तो आप कुशन कवर्स भी उससे बना सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा लगता है। इवन टेबल रनर्स भी आप इन सब चीज़ों से बना सकते हैं। जो शॉल के कॉर्नर्स होते हैं, जिन पे कि दोनों साइड्स जो बॉर्डर कॉर्नर्स होते हैं उस पर बॉर्डर्स बने होते हैं, उन बॉर्डर से आप बहुत सुंदर रनर्स बना सकते हैं। उसको कट कर लीजिए और उसके चारों तरफ आप पाइपिंग कर दीजिए किसी भी कॉटन के कपड़े से या फिर सिंथेटिक कपड़े से, बहुत सुंदर रनर बनकर रेडी हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपनी पुरानी shawls को यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके अलावा भी अगर आपने अपनी पुरानी शॉल को रीयूज़ किया है, आपके पास कोई और आइडिया है तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा।
आशा करती हूँ कि आपको आज का मेरा ये शॉल को रीयूज़ करने वाला वीडियो पसंद आएगा। Thank you friends for watching.